नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम मीडिया मंथन में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. मीडिया मंथन के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे क्रिकेट, बाजार और मीडिया। हम बात करेंगे मीडिया कवरेज को लेकर कि आखिर क्रिकेट का मीडिया कवरेज हमारे देश में किस प्रकार का है और इस तरह की जो घटनाएं होती हैं उसमें किस तरह मीडिया दर्शक है, पर्यवेक्षक है, वो किस रूप में सामने आ रहा है, क्या वो स्वयं क्रिकेट के बाजार में हिस्सेदार हो गया है। इन तमाम सवालों पर बातचीत करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं स्टूडियो में तीन खास मेहमान। हमारे साथ हैं Harpal singh bedi, वरिष्ठ खेल पत्रकार। हमारे साथ हैं सीएसडीएस से जुड़े समाजशास्त्री संपादक Abhay kumar dubey. हमारे साथ हैं Anand Pradhan, मीडिया समीक्षक। हम बातचीत शुरू करें Harpal singh bedi जी, इसके पहले आइए देखते हैं इस विषय से जुड़ी एक छोटी सी चित्रकथा।
आईपीएल के ताज़ा संस्करण में स्पॉट फिक्सिंग का मामला मीडिया के हर हिस्से में बड़ी खबर है। खबरिया चैनलों ने पूरा पूरा दिन इस एक खबर को चलाते हुए गुजार दिया। आईपीएल के पहले साल से लेकर अब तक के सफर पर नजर दौड़ाए तो ये टूर्नामेंट हर साल ऐसे विवादों से घिरा रहा है, चाहे वो हरभजन श्रीसंत का मसला हो या फिर Lalit Modi का निष्कासन, ल्यूक पॉमर्स बैक का विवाद हो या फिर रेव पार्टी का मामला। आईपीएल मैदान में होने वाले क्रिकेट के अलावा अलग अलग कारणों से सुर्खियां बटोरता रहा है। बीते साल भी एक टीवी चैनल के स्टिंग ऑपरेशन के जरिए स्पॉट फिक्सिंग का खुलासा हुआ था। पिछले दशक भर से मीडिया में क्रिकेट जिस तरह शामिल हुआ है, उससे कई बार अंदाजा लगाना मुश्किल हो जाता है कि मीडिया सिर्फ रिपोर्टिंग कर रहा है या फिर क्रिकेट का भीतरी हिस्सा बन गया है। भारत में टी ट्वेंटी मैच की शुरुआत Indian cricket लीग से हुई और जी टीवी समूह के मालिक सुभाष चंद्रा इसके सूत्रधार थे। मीडिया और क्रिकेट का बिजनेस हित आपस में गहराई तक जुड़े हुए हैं। मिसाल के लिए सनराइजर्स हैदराबाद का मालिकाना हक सन टीवी नेटवर्क के पास है, जो भारत के बड़े मीडिया समूहों में शुमार है। आईपीएल के एक साल के प्रसारण अधिकार का मूल्य 900 करोड़ रुपए है और चैनलों के बीच प्रसारण अधिकार को लेकर मारामारी रहती है। Lalit Modi पर जो आरोप लगे थे उनमें प्रसारण अधिकार बेचने में की गई अनियमितता काफी अहम थी। टीवी चैनलों को क्रिकेट में काफी टीआरपी मिल जाती है, इसलिए खबरियां चैनलों के लिए ऑफ सीजन और ऑन सीजन के मायने अब खत्म हो चुके हैं। क्रिकेट को पूरी तरह समर्पित चैनल देश में खुल चुके हैं। अखबारों का खेल पेज धीरे धीरे क्रिकेट और क्रिकेट से एक कदम आगे जाते हुए आईपीएल में तब्दील हो चुका है। क्रिकेटर आज सिने अभिनेताओं से बड़े स्टार हैं। सचिन का सौवां शतक उसी दिन पेश होने वाले आम बजट से ज्यादा कवरेज पाता है। मीडिया में विज्ञापन, टीआरपी, बिजनेस, सनसनी और मालिकाना हक के तार क्रिकेट से उलझे हुए हैं और मीडिया इसको सुलझाना नहीं चाहता। दिलीप खान, राज्यसभा टीवी।
Anand Pradhan, बातचीत की शुरुआत हम आपसे करते हैं। मीडिया में जो चार सी, उसमें क्रिकेट सबसे बड़ा सी बन गया, क्राइम, सेलिब्रिटी और सिनेमा से भी ज़्यादा बड़ा। इस परिप्रेक्ष्य में अगर देखें मीडिया को कि मीडिया की इसमें कितनी बड़ी भूमिका रही और आज जो कुछ घटित हो रहा है उसे और मीडिया के रोल को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, वैश्विक स्तर पर जो खेल है यानी स्पोर्ट्स है, मीडिया है, ये लार्जली बड़े पैमाने पर इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के पार्ट बन चुके हैं। दुनिया भर में जो पूंजीवाद के विकास के साथ खेलों का और खास करके मीडिया का जो एक गहरा रिश्ता है, उसमें बाजार बहुत शुरू से ही, जो आज खेल हम चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे बेसबॉल हो, चाहे Football हो, उन सभी खेलों को मीडिया के लिए ही अनुकूलन किया गया है, उनका उसको उनके अनुरूप बनाया गया है और लार्जली ये एक इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के पार्ट है। तो आज जो खेल हम देखते हैं वो दरअसल लोगों के मनोरंजन के लिए है और मनोरंजन उद्योग का हिस्सा है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि क्यों मनोरंजन उद्योग को यह सूट करता है, उसकी वजह यह है कि जो खेल हैं वो आमतौर पर युवाओं के बीच सबसे ज्यादा लोकप्रिय होते हैं और वो युवा जो बाजार में सबसे बड़े कंज्यूमर्स हैं, एक तरह से सबसे ज्यादा खर्च कर सकते हैं। और जो इसको हम फील गुड जर्नलिज्म कहते हैं, क्रिकेट या दूसरे इस तरह के खेल जो दुनिया के अलग-अलग देशों में लोकप्रिय हैं, उनको लोकप्रिय बनाया गया है और उनको बनाने के जरिए, उसके जरिए आप दर्शकों को अपने उन एडवर्टाइजर्स को बेचते हैं। तो इस तरह से ये एक पूरी इंडस्ट्री बनती है और उसमें खेल ज्यादा अनुकूल इसलिए हैं क्योंकि वो एक तरह का फील गुड क्रिएट करते हैं और उसमें जो बायर्स हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, उनमें उन सामानों को खरीदने की जो एक प्रेरणा पैदा होती है और एक तरह से बड़े पैमाने पर बड़ा दर्शक वर्ग आप सीधे उपलब्ध करा देते हैं अपने एडवर्टाइजर्स को, जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं। तो एक तरह से पूंजीवाद और मनोरंजन उद्योग, इन दोनों के बीच का जो गहरा उद्योग है, उसके बाई प्रोडक्ट के रूप में आज खेल हमें दिखाई पड़ते हैं और क्रिकेट इसका कोई अपवाद नहीं है।
आप बेदी साहब, लेकिन आ, क्रिकेट हमारे देश में दूसरे जो गेम्स हैं, दूसरे जो खेल हैं, उनसे काफ़ी डिफरेंट है, खासकर उसकी मीडिया कवरेज, खासकर लोगों में उसकी एक स्वीकार्यता या उसके प्रति मोह, उसके प्रति एक अगाध इन्वॉल्वमेंट जो लोगों का है उसमें। लेकिन ये जो कह रहे हैं प्रधान जी कि एक मीडिया ने और सबने मिलकर, बाजार ने भी मिलकर उसको एक ब्रॉडर, एक बड़े उद्योग के रूप में कन्वर्ट किया है, मनोरंजन का उद्योग। लेकिन इसमें जो फील गुड फैक्टर की बात कर रहे हैं, क्या इस तरह की घटनाएं जो आईपीएल में होती हैं, इसके पहले बहुत कुछ हो चुका है, क्या ये कड़वापन उस फील गुड में नहीं लाता?
देखिए, मैं नहीं, इसलिए नाता कि लोगों को कड़वाहट महसूस नहीं, हमें महसूस होती है।
अगर नहीं लाता तो क्यों?
प्रॉब्लम इंडिया में यह है कि हम पैसा को पूछते हैं। मैं इस बात पर हैरान नहीं हूँ कि ये match fixing हुई, मैं इस बात पर हैरान हूँ कि लोग इतने हैरान क्यों हैं।
मतलब ये हैरानगी है कि इसमें हैरानगी की जरूरत ही नहीं थी। अब जो हम बैठे हैं मीडिया के ठेकेदार बैठे हैं तो जी ये क्या, ये जो जो इन्होंने किया, ये कोई जो जो एक्सप्लेनेशन प्रधान जी ने दी वो हो सकती है, मगर मैं उसको ये कहता हूँ कि पैसा इतना आ गया, जब अनअकाउंटेड मनी आ गई, जब ईजी मनी आ गई, ये लोग जो हॉस्पिटल नहीं खोलेंगे, ये लोग जो स्कूल में नहीं खोलेंगे, ये कहेंगे कि इन्वेस्ट करने से हमें पैसा वापस नहीं आता। किसी ने आज तक नहीं पूछा कि छह साल से तुमने आईपीएल कर रहे हो, अरबों रुपया, करोड़ों नहीं अरबों रुपया लगाया है, how much money you have got back? कुछ नहीं मिला। Who has given you the money?
क्या?
किसी को नहीं पता। कैसे अगर आप दो रुपए लेते हैं तो आपका इनकम टैक्स को एक्सप्लेन करना पड़ता है, या ये जो तीन पकड़े गए इन पर आपको कमिश्नर साहब ने आकर बातें करने लगी, पूरी ताम जाम था। रेप होता है तो बोलते हैं एस एच ओ डिसाइड करेगा जी हमें ठेका है। मर्डर होता है तो कहते हैं जी लोकल पकड़ो, मगर ऐसा क्योंकि सॉफ्ट है। दिस इज ये जो आप देख रहे हैं ये मीडिया के अलावा भी हम लोगों को, क्योंकि ये इसमें ना अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, जैसे उन्होंने कहा नहीं सॉफ्ट एंटरटेनमेंट है, तो इसमें हम डिस्कस करेंगे घर में बैठ के कि यार इसने क्या किया, बड़ा गलत किया, हम सबसे बड़े चोर हैं, मगर उनको क्यों है? क्योंकि ये अनएम्प्लॉयमेंट को नहीं टच करता, गरीबी को नहीं टच करता, ये लॉ एंड ऑर्डर को टच नहीं करता, वुमेन ऑपरेशन को टच नहीं करता। ये ऐसा सब्जेक्ट है जैसे हम बॉलीवुड की फिल्मों को डिस्कस करते हैं, इसको करते हैं। पर मीडिया का रोल ये है, जो पैसा आया तो मीडिया उस तरफ चला गया, मीडिया को सर्वाइव करना है। आप किसी टॉप प्लेयर के खिलाफ नहीं लिख सकते, जो मर्जी लोग कह लें आप।
जी।
अच्छा वो ये नहीं कहेंगे आपको रोकेंगे, आपके एडिटर को फोन आएगा कि ये क्या कर रहा है, नया कोई क्रांतिकारी ले आए हो तुम, ये क्या लिख रहा है।
आ, क्या कर रहे हैं? जी अभय अभय बेदी साहब बहुत इंटरेस्टिंग बात कह रहे हैं। आ, और जो फॉर्मेट है आईपीएल का या हमारे तमाम खेलों का, खासकर क्रिकेट का, उस फॉर्मेट में ये बिल्कुल साफ हो गया है कि कारपोरेटाइजेशन जो इसका हुआ है वो परफेक्ट है, संपूर्ण है। आ, मैं रामचंद्र गुहा को अगर उद्धृत करूं, खासकर उन जिन्होंने क्रिकेट को लेकर खासकर हिस्टोरिकल जो उसके पर्सपेक्टिव में आ, उसको लिया है कि एक बार गांधी जी 1930s की वो बात करते हैं। आ, गांधी जी ने बाकायदा इस बात पर एतराज़ किया था कि मुंबई के इलाके में जिस तरह से धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर टीमें बन रही थीं और कंपटीशन हो रहा था और कंपटीशन में बहुत सारे खिलाड़ियों को, बहुत सारी टीमों को डिबार किया, बाहर किया जा रहा था, उस पर गांधी जी ने एतराज़ किया था और कहा था कि क्रिकेट का यह गलत समाजशास्त्र है। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि उन्हीं के देश में टीमें जो हैं कारपोरेट हाउसेज की ही नहीं हैं बल्कि मीडिया हाउसेज की भी हैं, और इसमें कोई अपराध बोध किसी को नहीं है, उनको भी नहीं है जो अपने दूसरे कारपोरेट जो उनके घराने हैं और उद्योग हैं उसमें वेतन तक नहीं दे पा रहे हैं कर्मचारियों को, ऐसे लोगों की भी है और अनाप शनाप खर्च है। लेकिन मीडिया कवरेज अगर आप देखें इस पूरे प्रकरण का तो वो कहीं दिखाई नहीं पड़ता।
अब देखिए, अभी आज सवेरे अखबार में बड़ा दिलचस्प कार्टून छपा है और उस कार्टून में एक पात्र दूसरे से कह रहा है कि इसमें अचरज की बात क्या है, वो तो पहले ही बिके हुए थे, एक बार फिर बिक गए।
वो कह रहा है वो पहले ही बिके हुए थे, एक बार फिर बिक गए। तो ये कार्टून हमें बताता है कि स्पोर्ट्स को प्रोडक्ट में बदला गया। क्रिकेट जो पहले प्रोडक्ट नहीं था, बाद में प्रोडक्ट में बदला गया और उसका पूरी तरीके से मोनेटाइजेशन कर दिया गया। इस मोनेटाइजेशन का नतीजा ये हुआ कि एक बार जब आप किसी चीज़ को मोनेटाइज कर देते हैं, उसके बाद फिर वो आपके कंट्रोल से, आपके नियंत्रण से वो चीज़ बाहर निकल जाती है। उसकी अपनी ऑटोनॉमी बन जाती है, उसकी अपनी स्वायत्तता बन जाती है, उसके अपने पैर लग जाते हैं, वो किसी भी दिशा में जा सकती है। अच्छा, दूसरी तरफ अगर मीडिया से उसके संबंध को आप देखें, मीडिया का मोनेटाइजेशन पहले ही हो चुका है, मीडिया का मौद्रिकीकरण पहले ही हो चुका है। तो ये दो पूरी तरह मोनेटाइज, मीडिया भी पूरी पहले पहले एक प्रोडक्ट था, उस तरह से प्रोडक्ट नहीं था, इस तरह आज वो, आज वो प्रोडक्ट है। तो दो चीजें जो कि पहले प्रोडक्ट नहीं थी, जो आज प्रोडक्ट हुई हैं ग्लोबलाइजेशन के तहत, ये उन दोनों के बीच में एक नए किस्म का संबंध है, ये नए किस्म का उनका आदान प्रदान है, जो जिसके जिसके फलितार्थों की पूरी का पूरा अंदाज अभी हमें नहीं है। ये अंदाज अभी हमें और धीरे धीरे करके होगा, ये बातें और धीरे धीरे करके खुलेंगी और सामने आएंगी। जो बेदी साहब ने कहा, उनकी बात की स्पिरिट से भी मैं, मैं पूरी तरह सहमत हूं। उनका कहना यह है कि पूरे देश में भ्रष्टाचार का माहौल है, जो करप्शन माहौल ऐसा है कि अगर आप रिश्वत देते हुए पकड़े, रिश्वत, रिश्वत लेते हुए पकड़े जाएंगे तो रिश्वत दे के छूट जाएंगे, इसकी इसकी पूरी संभावना है। जैसे अभी हम लोग पीछे जब इंतजार कर रहे थे आपके कार्यक्रम का, तो बेदी साहब ने एक बहुत दिलचस्प बात बताई कि पश्चिम में जो व्यक्ति doping करते हुए, ड्रग्स लेते हुए या कोई बेईमानी करते हुए पकड़ा जाता है, एक बार जब पकड़ा जाता है तो उसको पूरी तरीके से ठिकाने लगा दिया जाता है, उसकी सार्वजनिक जीवन में मंच पर दोबारा वापसी नहीं हो पाती, जबकि हिंदुस्तान में यह काम बहुत आसान है।
लेकिन लेकिन आनंद, अभय की बात से अगर मैं लूं तो लेकिन हिंदुस्तान में इसके लिए कोई कानूनी प्रावधान नहीं है। जैसे मैं देख रहा था कि सन 2000 में जो आरोप लगे थे, जो छानबीन हुई थी खिलाड़ियों की, जो फिक्सिंग को लेकर, उसमें महज इसलिए बहुत सारे लोग छूटे हैं क्योंकि उस वक्त इस तरह का कोई कानून भी नहीं था और आज भी नहीं है।
आज भी नहीं है।
और दूसरी बात कि कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं था खिलाड़ियों का BCCI से कि वो एक साफ सुथरा गेम खेलेंगे। हो सकता है आईपीएल में इस तरह का हो। तो कुल मिलाकर अदालती कार्रवाई में कमेंटेटर्स का मानना है, कई कमेंटेटर्स का और कुछ पुलिस अधिकारियों का मानना है जो उस वक्त उन्होंने जांच की थी, जो आजकल शीर्षस्थ पदों पर हैं देश के, वो कहते हैं कि इसलिए अदालतों में कुछ नहीं हो सका क्योंकि कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं था कि वो सेफ, वो वो, वो साफ सुथरा
देखिए,
नहीं, Urmilesh जी छोटी सी बात, जो कानून था तो उनमें क्या कर लिया उन्होंने?
खेल खेलें। जी
जहाँ पर कानून से कितनों को पकड़ लिया, ये जो बैठे बैठे हैं पुलिस वाले आपको आके लेक्चर देते हैं जी, कानून नहीं था, जिनमें कानून है उनमें क्या कर लिया उन्होंने?
अच्छा, हमारे साथ Chetan Chauhan भी जुड़ चुके हैं, जरा उनसे पूछते हैं क्योंकि वो स्वयं क्रिकेटर रहे हैं।
नहीं,
सर, हम ये कह रहे हैं कि जब कभी कोई match fixing होती है, जब कभी स्पॉट फिक्सिंग होती है, तब हम देश के लोग, खासकर राजनीतिक लोग, मीडिया के लोग, तमाम तरह के लोग जो कंसर्न फील करते हैं कि खेल खेल जैसा होना चाहिए, ये कारपोरेट एक उद्योग या एक तमाशे की तरह नहीं होना चाहिए। वो चाहते हैं कि खेलों की पवित्रता फिर दोबारा वापस हो, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि इसका अस्थायी इलाज क्या है, क्योंकि देश के नौजवान तो खेलना चाहते हैं, लोग खेल देखना चाहते हैं। आपके तमाशे को, आपके सट्टेबाजी को वो कैसे टॉलरेट करेंगे? क्या वो कुढ़ते रहेंगे और आप उन पर इंपोज करते रहेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि कानून जो बनाना है तो बना लें, इसमें कोई कोई रोक थोड़ी रहा है। मैं तो खुद चाहता हूँ कि अच्छा सा कानून बन जाए, सख्त कानून बन जाए, जिससे लोग जो हैं, जो जो बहक जाते हैं लोग, जो एस्ट्रे हो जाते हैं, जो ज़्यादा लालची होते हैं, जो कुछ गलती करते हैं, आ, आ, किसी के आ, उसमें आ जाते हैं, गलिबल होते हैं, जो बहकावे में आ जाते हैं, तो इनके खिलाफ भी कोई ना कोई जो है नियम बन जाए, कानून बन जाए और उनको सख्त से सख्त कार्रवाई हो उनके खिलाफ, जिससे आगे कोई भी इन चीजों में शामिल ना हो।
लेकिन आपको क्या लगता है चेतन भाई कि जो इस तरह के घटनाक्रमों का, खासकर क्रिकेट का जिस तरह का मीडिया कवरेज है, क्या मीडिया में ये सवाल जो क्रिकेट के खेल को जिस तरह अपने देश में एक धर्म की तरह, जुनून की तरह, एक जश्नी तौर पे लिया जाता है, उस तरह से मीडिया कवरेज जो हो रहा है, क्या उससे आप संतुष्ट हैं? क्या ये इश्यूज जो है मीडिया में फोकस हो रहे हैं या सिर्फ जश्न, तमाशा और कारपोरेटी खेल मीडिया में भी चल रहा है?
देखिए, मीडिया जो है, मैं इनको गलत नहीं मानता हूँ। मीडिया में जो आ रहा है, मीडिया और चाहे मीडिया वही बात करता है जो जनता की बात होती है, जो जनता की आवाज आती है। मैं मैं जानता हूँ, मैं खिलाड़ी के नाते बहुत दुखी हूँ, मुझे बहुत कष्ट है।
जी
उसी प्रकार से जो खेल प्रेमी लोग हैं, क्रिकेट प्रेमी लोग हैं, उनको भी एक बहुत बड़ा धक्का लगा है। खेल की जो छवि है, एक अच्छी छवि है क्रिकेट की, वो वो धूमिल मिल, में मिल रही है, तो इसलिए सब लोग परेशान हैं और उससे मीडिया भी परेशान है, वो भी अछूता नहीं है और इसलिए वो भी बात बात कह रहा है।
जी।
और इसमें वो उनका भी मानना यही है, मेरा भी मानना यह है, हम सब यही चाहते हैं कि इसके कठोर कानून बने, कठोर नियम बने, जिससे कि आगे कोई भी लोग इस प्रकार की गलती न करें। वैसे तो ये एक समाज की जो है वो समस्या बनते चले जा रही है कि लोग जो है वो लोभी होते चले जा रहे हैं, रात रात में लाख लखपति और करोड़ोंपति बनना चाहते हैं और वो गलत काम भी कर रहे हैं, इलीगल काम कर रहे हैं, इमोरल काम कर रहे हैं, नतीजा यह वो पकड़े जा रहे हैं।
लेकिन लेकिन चेतन भाई लेकिन चेतन भाई हम इन मुद्दों पर भी बात करेंगे एक अंतराल के बाद, लेकिन सवाल तो यह है कि लोभी लोग हो रहे हैं तो लोभ का माहौल, लोभ का वातावरण कौन बना रहा है? इन सवालों पर बातचीत करेंगे एक छोटे अंतराल के बाद।
Anand Pradhan, Chetan Chauhan की बातें आपने सुनी, ठीक है, ये इस तरह का, इस तरह की टिप्पणी कोई भी कर सकता है और बिल्कुल सही उन्होंने कहा, ये सबको दुख इस बात का है, लेकिन सवाल दुख जाहिर करने से नहीं होगा, चीजें ऐसे नहीं बदलती। <laughs> मैं ये कह रहा हूं कि आ, अभी मैंने देखा बहुत सारे कमेंटेटर जो क्रिकेट से जुड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि जो कुछ हुआ स्तब्ध करने वाला है, बहुत दुखदाई है, लेकिन क्रिकेट जो है इतना बड़ा खेल है, इतनी बड़ी चीज है कि इस मुसीबत से निकलने का कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगा।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि आमतौर पर जब ऐसी घटनाएं सामने आती हैं तो ये इसको एक अपवाद की तरह से कुछ इंडिविजुअल्स के एक तरह से व्यक्तिगत तौर पर उनकी गड़बड़ होने का, उनके लोभ का, उनके लालच का उदाहरण देकर के बचने की कोशिश की जाती है। सच्चाई यह है,
तो क्या मीडिया का डोमिनेंट ट्रेंड यही नहीं है इंटरप्रिटेशन का? सारी व्याख्या मीडिया में इसी तरह की हो रही है लगभग।
लगभग इसी तरह यही समस्या है मीडिया की कि वो इन सभी घटनाओं को और पूरे भ्रष्टाचार को भी एक इवेंट की तरह देखता है और उसके पीछे जो प्रोसेसेज हैं, उनकी जो प्रक्रियाएं हैं, जो उनके लिए जिम्मेदार कारण हैं, उन पर वो कभी बात नहीं करता है।
जी,
ये तो छोटी मछलियां हैं। आप समझिए कि जिस खेल पर इतने हजारों करोड़ रुपए लगे हों, चालीस हजार करोड़ रुपए का तो कहा जा रहा है कि केवल सट्टेबाजी हो रही है इस पर, तो जहां दांव जब इतने ऊंचे हों तो जो आप सवाल उठा रहे थे कि ये माहौल जो पूरा बना है उसमें खिलाड़ी के पास ऑप्शन ही नहीं रह गया, उसके पास भ्रष्ट होने के अलावा, पैसा कमाने के अलावा आपने ऑप्शन नहीं छोड़ा।
सट्टा सट, जी,
दूसरी बात, जो खेलों को उसने बिगाड़ दिया है, ये जो आईपीएल बनाया ही गया है टेलीविजन के लिए, ये पूरी तरह से टेलीविजन का क्रिएशन है और टेलीविजन के उन उपभोक्ताओं के लिए बनाया गया है जिनके लिए, जिनको बड़े दर्शक वर्ग की जरूरत थी। तीसरी जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है, मैं समझता हूं कि आप जब खेल को तमाशे में बदल देते हैं, ये सारे खेल जितने भी जो टेलीविजन के लिए बनाए गए, मीडिया के लिए बनाए गए हैं, उसमें वो तमाशा बन जाता है और जो खेल की स्पिरिट है वो खत्म हो जाती है, वो स्पिरिट की बात ही नहीं रह जाती है। आप उसमें एक तरह से कृत्रिम तरीके से एक सनसनी पैदा करते हैं, कृत्रिम तरीके से उसमें उत्तेजनाएं पैदा करते हैं और जो पूरा कमेंटेटर्स से लेकर के खेल के जो राइटर्स हैं, जो खेलों में, खेलों के बारे में लिखा जाता है, उनका जिस तरह से विश्लेषण होता है, इसकी पूरी इंडस्ट्री अगर आप पढ़ें दुनिया भर में जो ये स्पोर्ट्स और आ, मीडिया के साथ जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का उदय हुआ है, ये 19वीं शताब्दी से ये लीग बनने शुरू हो गई थी। खेलों को जिस तरह से उन्होंने कैप्चर किया है और उसके साथ जो इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का ग्रोथ हुआ है, ये नाइनटीन सेंचुरी से अमेरिका में शुरू हो चुका है और बाद में आज हमारे यहां ये बाद में आ रहा है, लेकिन ये जो लीग शुरू हुई है, ये लीग दुनिया के विकसित देशों में, चाहे वो Football हो, बेसबॉल हो, बाकी हॉकी हो, इन सब में पहले से आ चुकी हैं और वहां इस तरह की घटनाएं पहले से देखने में आ चुकी हैं।
लेकिन जी, लेकिन बेदी साहब, अगर हमारे पास हिस्ट्री है, अगर हमारे पास बैकग्राउंड है कि हम सबक ले सकते थे, सीख ले सकते थे, इसके बावजूद भी हमने नहीं किया। और मीडिया ने कभी एक ऑब्जर्वर के तौर पे, एक ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वर के तौर पे आपके हिसाब से अगर देखा होता तो क्या वाकई चीजें बदल सकती थी?
नहीं बदल सकती। उन्होंने मैं समझ, आप इतने सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आप क्रिकेट को या तीन बंदों को आइसोलेशन क्यों लेते हैं?
या प्लीज जी, हम्म
मंत्री बदले, आईएएस अफसर बदले, रेलवे बोर्ड का इतना बड़ा सीनियर बंदा, उससे ज़्यादा क्या हो सकता, हवस बदली। आपने इनको पकड़ लिया और रोना धोना शुरू कर दिया जी, लुट गए, पिट गए, मिट गए। इन्होंने अभी यूरोप का बात की, मैं आपको नहीं, एक छोटी,
बेदी साहब हमारे पास
नहीं नहीं।
यूरोप में, यूरोप में आप स्टेडियम में बैठे हैं, Football के स्टेडियम में, आपने बैठे बैठे कहा, ओ, एक बंदे को कह दिया, प्लेयर को टांट करते हो काले, इतना ही कहा, काला इज़ ए रेशिस्ट वर्ड, आपको पकड़ा जाएगा। मैं ये चेक कीजिए, आपको पकड़ा जाएगा, पहले पूछेंगे आप कहाँ से हैं और किस क्लब के सपोर्टर हैं। हाँ। आपने कुछ नहीं लेना, अगर आप मैनचेस्टर यूनाइटेड के सपोर्टर हैं, उन उस क्लब पर फाइन होगा, आप पर फाइन होगा। अगर उन्होंने ज्यादा किया, कई बार ऐसा होता है कि खाली स्टेडियम में मैच कराते थे।
जी
You have to be proactive.
या अब है, लेकिन एक बड़ा प्रश्न है मीडिया के हिसाब से अगर देखा जाए, मीडिया ने जिस तरह क्रिकेट को प्रोजेक्ट किया, जिस तरह क्रिकेट को उसने एक सामने लाया लोगों के, और लोगों ने भी पसंद किया, आइकन्स बनाए उन्होंने, नायक बनाए क्रिकेट से, लेकिन अगर ये पूरा का पूरा जो क्रिकेट है, पूरा का पूरा गेम को जिस तरह कुछ लोग खलनायक बना रहे हैं, उसको एक लगातार एक विलन के रोल में ले जा रहे हैं, तो क्या ये जरूरत इस बात की नहीं है कि सिर्फ मीडिया ही नहीं, मीडिया, समाज और सोशियोलॉजिस्ट, पॉलिटिशियन, सबका ये फर्ज नहीं है कि चीजों को बदला जाए, और अगर बदला जाए, ये अगर संकल्प है तो भी चीजें क्यों नहीं बदल रही हैं?
देखिए, ये तो काले धन की अर्थव्यवस्था ऐसा मामला है। काला धन रहेगा तो उससे उपभोक्ता क्रांति होगी, इसलिए सरकार काले धन को एक सीमा से ऊपर नहीं जाने देती। एक सीमा के बाद फिर तरह तरह की स्कीमें बनती हैं ताकि काले धन को नीचे गिराया जाए। आईपीएल के अंदर फिक्सिंग का जो करप्शन है, फिक्सिंग का जो भ्रष्टाचार है, चाहे वो स्पॉट फिक्सिंग हो, चाहे वो match fixing हो, वो उसके अंदर इनबिल्ट है, उसके अंदर अंतर्निहित है। अब समस्या इस बात के इस बात की है कि उसको एक, एक सीमा से आगे न जाने दिया जाए। पूरे मीडिया का दृष्टिकोण यह है, मीडिया मोनेटाइजेशन के ऊपर और करप्शन के ऊपर सवाल नहीं उठा रहा है कि ये तो होएगा ही होगा। उसका सवाल यह है कि BCCI ने और आईपीएल की आईपीएल चलाने वालों ने इसके अंदर फिल्टर्स क्यों नहीं लगाए, इसके अंदर सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स क्यों नहीं किए, वो अपने लोग क्यों नहीं रखे जो कि देखें कि ऐसा हो, ऐसा हो, ऐसा हो, ऐसा ना हो। इसको एक सीमा तक रोकने के इंतजाम क्यों नहीं किए गए?
लेकिन आनंद जी, आनंद, क्या क्या आपको यह लगता है कि कहीं ना कहीं क्रिकेट में एक जो मीडिया का रोल जो है वो वो रिपोर्ट नहीं करता, वो स्वयं क्रिकेट के बाजार का हिस्सेदार बन जाता है?
बहस इस बात पर है पूरी की पूरी।
देखिए, वो तो क्रिकेट का एक तरह से प्रायोजक है।
जी।
क्रिकेट जैसे वो एक तरह से आप देखिए कि उनकी पूरी रिपोर्टिंग और खास करके खेलों की जिस तरह से रिपोर्टिंग होती है, खेलों के जो पन्ने हैं और जिस तरह से वो टीमों द्वारा प्रायोजित हो रहे हैं और टी एक तरह से एक अजीब तरह का नेक्सस है वो, और उस नेक्सस के पार्ट होने के कारण उसमें एडवर्टाइजर्स का भी इंटरेस्ट है।
जी।
वो एडवर्टाइजर उसमें बहुत बड़ा एक रोल प्ले कर रहा है और आप जितनी ज्यादा कवरेज दे रहे हैं उससे आपको दर्शक मिल रहे हैं, दर्शक आप अपने विज्ञापनदाता को बेच रहे हैं, और ये इस पूरे नेक्सस में उसकी जाहिर है कि उसके कवरेज में जो पेड न्यूज है, पेड न्यूज के मामले में जो कवरेज है वो स्पोर्ट्स की कवरेज में भी पेड न्यूज का बहुत जबरदस्त चलन है। जैसे सिनेमा के कवरेज में आप सिनेमा की जो समीक्षा होती है, जो उसकी रिपोर्टिंग होती है, जो इंटरव्यूज होते हैं, वो पूरी तरह से पेड है। ठीक उसी तरह से स्पोर्ट्स की रिपोर्टिंग में भी काफी हद तक पेड है। और ऐसा नहीं है कि जैसे आज खिलाड़ी पकड़े जा रहे हैं, कई स्पोर्ट्स कई स्पोर्ट्स जर्नल कई स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट भी कई स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट भी इस तरह के फिक्सिंग के मामलों में जर्नलिस्ट की भी भूमिका उसमें रही है।
मतलब आपका यह कहना है कि यह भी एक तरह का मीडिया नेट है। जी। जिस तरह जिस तरह का आई मीन हम हम खेल की जो महत्ता है और खेल के प्रति जो पाठकों, दर्शकों का एक प्रेम है, उसको कतई हम इग्नोर नहीं कर रहे हैं। 16 मार्च 2012 देश का बजट पेश किया गया, लेकिन देश के बजट की खबर मीडिया से लगभग इग्नोर की गई, गायब की गई और सिर्फ़ मीरपुर में सवा शतक वह सबसे बड़ी खबर बन गई।
देखिए, ये निर, ये ये निर्भर करता है कि परिस्थितियाँ किस तरह की हैं। डेढ़ साल पहले जब अन्ना हजारे का आंदोलन शुरू हुआ था, उस वक्त तो आईपीएल के विज्ञापन तमाम मीडिया चैनल्स ने ये तय किया कि वो आईपीएल के विज्ञापन नहीं दिखाएँगे और वो 600 करोड़ रुपए का नुकसान उन्होंने अपना करना स्वीकार किया और वो अन्ना हजारे का रामलीला मैदान पे और दूसरी जगह पे वो सब लगातार लगातार दिखाते रहे। ये एक तथ्य है और शोध करके रिसर्च के रूप में ये सामने आ चुका है।
हालाँकि उसमें कहने वाले Anand Pradhan ये भी कहते हैं कि उसका भी अपना कोई समाजशास्त्र अर्थशास्त्र था।
ये तो हाँ, नहीं नहीं, उसका समाजशास्त्र है, उनका अपना स्वार्थ था।
जी।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो कोई वो त्याग और बलिदान की भावना से कर रहे थे, उनका अपना स्वार्थ था।
जी।
तो मीडिया के मीडिया हाउसेस का स्वार्थ क्या है? मीडिया हाउसेस का स्वार्थ होगा तो उस दिन वो आईपीएल को छोड़ देंगे, मीडिया हाउसेस का स्वार्थ होगा उस दिन वो बजट को छोड़ देंगे। ये तो मीडिया की अपनी जो अंदरूनी राजनीति है, उसकी अपनी अप, अपनी जो संस्कृति है, ये उस पर निर्भर करता है।
हाँ
नहीं, एक
आज देखिए देखिए
आप
आपको बड़ी,
जो जो
संक्षेप में
आपने मीर,
आज देखिए
संक्षेप में बेदी साहब कुछ
आपने आपने
जो न्यूज
कह रहे हैं।
मीरपुर की
जी
चैनल्स हैं
बात करी।
जी
और जो बड़े अखबार,
पहला ये मुल्क है दुनिया में पहला बार हुआ है कि you celebratory defeat, जिसको सोवा शतक हुआ वो मैच इंडिया हार गया।
जी।
India was defending champion, India was defending champion India में मैंने एक चैनल में बोला कि आप इसकी सेंचुरी को सेलिब्रेट कर रहे हो कि इंडिया की डिफीट को सेलिब्रेट, पर, पर देश के प्रधानमंत्री, देश के राष्ट्रपति मुबारक दे रहे हैं सौवें शतक पर, और आप भूल गए कि आप मैच हार गए,
हाँ जी।
इसलिए इसलिए कि आपको आइकन्स इसलिए चाहिए क्योंकि एडवर्टाइजर्स को भी आइकन चाहिए जो उनके सामानों को बेच सके।
आप क्या डिफेंडिंग चैंपियन थे। नहीं तो देश के प्रधानमंत्री को भी आइकन चाहिए,
लेकिन लेकिन अभय अभय, क्या आपको ये
और और दूसरी बात,
देश के प्रधानमंत्री को भी आइकन चाहिए।
एक समाजशास्त्री सवाल है कि क्या आपको पॉलिटिक्स से, क्या आपको एकेडमिक से, क्या आपको दूसरे क्षेत्रों से उस तरह के आइकन्स नहीं मिल रहे हैं? इसलिए इस तरह के क्षेत्रों से आइकन जब आप पाते हैं तो गदगद हो जाते हैं। आपके पास कोई मॉडल नहीं है, गांधी, नेहरू, सुभाष, क्या ये सच्चाई
नहीं, देखिए, देखिए
गांधी कह
क्या है?
आप दुनिया के आप दुनिया के दूसरे देशों में भी देखें तो स्पोर्ट्स आइकन और जो फिल्मों से मिलने वाले आइकन होते हैं, उनका महत्व साहित्य की दुनिया से, संस्कृति की दुनिया से आने वाले आइकन्स के मुकाबले बहुत ज्यादा होता है।
सकते हैं।
वो उनकी लार्जर इन लाइफ बहुत बड़ी छवि होती है। राजनीति में जरूर कुछ ऐसे हीरो, कुछ ऐसे नायक उभरते हैं जो उनका मुकाबला कर पाते हैं। केवल राजनीति, खेलकूद और फिल्म, ये तीन ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर शायद लोग सफेद रंग के जूते पहनते हैं। मैं इसको मुहावरे के तौर पर कहता हूं।
जी जी, लेकिन ये अभय जो अभय जी कह रहे हैं आनंद, ये मीडिया और एकेडमिक्स ये दोनों का बड़ा रोल है कि समाज को जो आइकन्स इमर्ज करते हैं, जो नायक उभरते हैं, उनको किस रूप में पेश करें।
देखिए, असल में नायक बनते कैसे हैं, कौन बना रहा है नायक?
जी
आप जब कह रहे हैं कि खेल भारत में बहुत लोकप्रिय है, जो क्रिकेट के बारे में कहा था कि एक तरह से धर्म बन गया है, जुनून बन गया है, मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं कि कितने प्रतिशत लोगों में लोकप्रिय है, इस पर बात क्यों नहीं होती है?
जी,
कितने लोग क्रिकेट देखते
एक
आप आप
हैं इस देश के अंदर,
बड़ी एक छोटी
आ,
इस देश के अंदर क्रिकेट
सी बात मैं कह के खत्म करूंगा।
हम बिल्कुल बिल्कुल
इन्होंने
क्रिकेट कितने लोग
बिल्कुल आपसे
बड़ा अच्छा बात कहा।
देखते हैं? और
नहीं पहले
बातचीत करते हैं, लेकिन
जिन लोगों ने इसको
नहीं एक मिनट,
वक्त बिल्कुल खत्म।
बनाया है आइकन और जिसको धर्म बनाया है,
पहले पहले अंग्रेजों के बारे में कहता थे
जी जी
उनके इंटरेस्ट क्या है?
कि वो यहाँ पर आते नहीं है, अब ये कहाँ आते हैं जाते नहीं है। कितना पैसा है यहाँ पर। अब जो एक एक कॉलम एक एक प्लेयर लिखता, फॉरेन प्लेयर, हजारों डॉलर मिलते हैं, तो इतना मीडिया में उनका वर्चस्व हो गया, उसको आप हटा नहीं सकते।
आप तीनों लोगों ने और Chetan Chauhan साहब ने इस चर्चा में जिस तरह के मुद्दे उठाए, निश्चित रूप से ये बात बिल्कुल सामने आई कि कारपोरेट और जिस तरह से तमाम तरह के काले धन की छाया में आज क्रिकेट मंडरा रहा है, जिस तरह वो बदनाम किया जा रहा है, जिस तरह खिलाड़ियों की पूरी की पूरी ऊर्जा लगातार बर्बाद की जा रही है, क्रिकेट को लिबरेट कराना होगा, खिलाड़ियों को भी लिबरेट कराना होगा। सिर्फ खिलाड़ियों को कोसने से बात नहीं बनेगी, सिर्फ ये कहने से कि वो लोभी हैं बात नहीं बनेगी, और ये काम मीडिया का है। ये काम अगर मीडिया ऑब्जेक्टिवली करे, अगर वो बेसिक सवाल उठाए, अगर वो बुनियादी सवाल उठाए कि किस तरह खेलों को भी हम तमाशा बना रहे हैं, किस तरह उसको भी एक धंधे के रूप में तब्दील कर रहे हैं, तो मुझे लगता है मीडिया हमारे समाज में, हमारे देश में एक बड़ा रोल अदा कर सकेगा। इन शब्दों के साथ आप तीनों मेहमानों का और चेतन साहब का धन्यवाद।